स्टूडेंट, जैसे जैसे एग्जाम नज़दीक आ रहा है, मेरे पास ज़्यादातर जो आजकल फ़ोन कॉल आ रहे हैं वो इस चीज़ के आते हैं, सर सिलेबस ख़त्म हो गया, अब समझ नहीं आ रहा क्या करें, सर सिलेबस हुआ नहीं है, अभी तक तैयारी चालू नहीं की। एक लेवल पे कहीं ना कहीं ये डर होता है कि इस बार सिलेक्शन नहीं हुआ तो क्या होगा। तो मैं इस वाली चीज़ को एड्रेस करना चाहता हूँ कि ये जो डर है आपके लिए अच्छा है या आपकी तैयारी के लिए अच्छा नहीं है। पहली चीज़ समझ लीजिए कि आपके लिए इस समय ये टॉक्सिक है, मेरे हिसाब से टॉक्सिक है। क्या चीज़ है टॉक्सिक है? डर लग रहा है आपको, भाई किस बात का डर लग रहा है जरा सोचो तो सही। आप ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, बेमतलब मैं सोच रहे हैं पता नहीं पेपर कब होगा, मुश्किल आ गया तो क्या होगा, पहले आसान आ रहा था, एनसीईआरटी के बाहर आ गया तो क्या हो गया। ओवर थिंकिंग चल रही है और प्रेशर और परफेक्शन चल रहा है। कुछ चैप्टर हैं जो आते हैं पर बेमतलब में अलग अलग जगह से उन पे ज़्यादा टाइम लगा रहे हैं और उन चीज़ों पे टाइम नहीं लगा रहे जहाँ पे सिलेबस हुआ ही नहीं है, जहाँ पे कुछ भी तैयारी नहीं की है, जहाँ पे क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं किया है, जहाँ पे थ्योरी नहीं पढ़ी है। ठीक है, तो ये चीज़ें अच्छी नहीं है। दूसरी चीज़ आप ये बात समझ लीजिए कि ऐसा हो सकता है, ठीक है, ऐसा हो सकता है, आपको पता नहीं है इसलिए सोचने की जरूरत नहीं है। ऐसा हो सकता है एक भी क्वेश्चन आपके वीक एरिया से आए ही ना, सारे क्वेश्चन उस जगह से आए जहां पे आपका कंफर्ट जोन है। कुछ नहीं पता, एग्जाम है, किसी को नहीं पता पेपर में क्या होगा। आप इस पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ चलिए कि जो होगा अच्छे के लिए होगा। ठीक है, ये सोचिए बस कि पेपर में आपको कोई सरप्राइज नहीं मिलने वाला, जो पेपर होगा आपको सब कुछ आता होगा। आप इस एटीट्यूड से तैयारी करिए और इसके बाद चीजों को सिंपल रखिए, ज्यादा सोचिए मत। तो चीजों को सिंपल रखिए और दो चीजों पे फोकस करिए, सिर्फ दो चीजें ऐसे सोच लीजिए। आपको हर रोज 10 से 12 घंटे पढ़ना है, आपने बहुत मेहनत की है, अभी भी काफी टाइम बचा है, अभी जितना टाइम बचा है आप ऐसे सोच लीजिए पूरे NEET की तैयारी ढाई हजार से 2600 घंटे की है। और अभी आप अब से लेके NEET एग्जाम तक मेरा एक्सपेक्टेशन है, जैसा मैंने बार बार बोला है, जून एंड या फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई से पहले नहीं होगा, तब तक आप करीब 1100 घंटे पढ़ सकते हैं। सोचिए पूरी तैयारी 2500 से 2600 घंटे की है और आप आराम से अभी भी 1100 से 1200 घंटे पढ़ सकते हैं। तो आप अपने साथ बस ये प्रॉमिस करिए, ये कोशिश करिए कि मैं हर रोज 10 से 12 घंटे पढ़ूंगा। और दूसरा चीज, अपना प्लान बनाए रखिए। प्लान क्या है? माइक्रो टारगेट के हिसाब से चलिए। Five step 14 day preparation, five step 14 day preparation. आपने तैयारी चालू नहीं की, आपके बहुत कम चैप्टर खत्म हुए हैं, बहुत ज्यादा हुए हैं, जो कुछ भी है आज से चालू कर दीजिए। इस साल नहीं होगा अगले साल हो जाएगा, पर ये फियर अपने दिमाग से निकाल लीजिए, इस साल नहीं होगा तो क्या होगा। अपने दिमाग में उसकी बजाय ये चीज डाल दीजिए कि जो बचा हुआ टाइम है उसका पूरा जूस निकालूंगा। 1100 घंटे से कम बिल्कुल नहीं होंगी मेरी पढ़ाई, ठीक है। हर रोज 10 से 12 घंटे पढ़ूंगा, 14-14 दिन का माइक्रो टारगेट बनाऊंगा, 14 दिन के एंड पे टेस्ट दूंगा, उससे पहले सिलेबस खत्म करूंगा, वो जो टेस्ट हो रहा है उसका रिवीजन करूंगा, टेस्ट के बाद पोस्टमार्टम करूंगा, ये करता जाऊंगा। आपके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं। आप हमारा फुल कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। आपको लगता है नहीं यार तैयारी काफी अच्छी हो गई, फुल कोर्स नहीं करना, आप सिंगल सब्जेक्ट ज्वाइन कर सकते हैं।
आप Short Duration Revision Course ज्वाइन कर सकते हैं, है ना, Question Bank Test Series ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर आप कुछ भी ज्वाइन मत करिए, पर इन दो चीजों का ध्यान रखिए, ठीक है, इन दो चीजों का ध्यान रखिए और आपको बहुत बेनिफिट होगा। अपने दिमाग से डर हटा दीजिए, एग्जाम के दिन क्या होगा उसके बारे में अभी सोच के आपको रत्ती भर भी फायदा नहीं होगा। जिल्च, जीरो, सिफर, जो भी बोलना चाहते हैं, कुछ भी फायदा नहीं होगा, सिर्फ खुद के ऊपर जो कॉन्फिडेंस है वो कम होगा। ये रही फाइव स्टेप, बार बार बोलता रहूँगा। सेट कर लिया आपने मॉक टेस्ट का डेट, ये मॉक टेस्ट दूँगा, आपको पता है क्या सिलेबस है, सिलेबस खत्म करिए उसका, मॉक टेस्ट से पहले उसका रिवीजन करिए। बाय द वे आपको रिमाइंड करना चाहता हूं, चौदह मार्च को मॉक टेस्ट है। यदि आप चौदह मार्च को मॉक टेस्ट दे रहे हैं, यदि आप चौदह मार्च को मॉक टेस्ट दे रहे हैं, ये पचास चैप्टर वाला मॉक टेस्ट है जो चौदह मार्च को हम अपलोड करेंगे। अभी से रुक जाइए, ठीक है, सिलेबस फिनिश हो गया है, अब रिवीजन चालू कर दीजिए। चौदह मार्च के मॉक टेस्ट के लिए मैंने आपको बोला था पैंतीस से चालीस घंटे का रिवीजन चाहिए, है ना। आप छोटा टेस्ट दे रहे हैं, कम का रिवीजन कर लीजिए, पर यही हमारी फाइव टेस्ट है। मॉक टेस्ट से पहले चैप्टर कंप्लीट किया, चैप्टर्स कंप्लीट किए सिलेबस के, मॉक टेस्ट के रिवीजन किया, मॉक टेस्ट दिया, उसके बाद पोस्टमार्टम किया, मॉक टेस्ट का पता चला क्या वीक एरियाज हैं, अगले मॉक टेस्ट से पहले फिक्स कर लिया, ठीक है। तो मैं आपको बस यही बताना चाहता हूं, आप तैयारी अभी चालू कर रहे हैं, बीच में पहुँची है, एंड तक पहुँच गई है, फर्क नहीं पड़ता। आप जिस दिन चीजों को सिंपल कर लेंगे, स्टार्ट कर देंगे, आपकी बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी। आप बस ये सोचिए, एग्जाम में होता है सिलेक्शन नहीं होता, वो इंपॉर्टेंट नहीं है। इस पॉइंट ऑफ टाइम से ये इंपॉर्टेंट है कि हर रोज आपने दस से बारह घंटे की पढ़ाई की या नहीं की, और एक माइक्रो टारगेट के तहत की या नहीं की, ये फाइव स्टेप प्रोसेस फॉलो किया नहीं किया। बाकी सारी चीजों को अपने दिमाग से निकाल दीजिए, खुद के ऊपर कॉन्फिडेंस रखिए और बस बढ़े जाइए आगे। आसपास की चीजों के बारे में मत सोचिए, ओवर थिंकिंग मत करिए, क्या होगा पेपर के दिन मत सोचिए, परफेक्शन की तरफ मत जाइए, सिलेबस कंप्लीशन की तरफ ध्यान दीजिए, मॉक टेस्ट की तरफ ध्यान दीजिए कि मॉक टेस्ट में स्कोर कैसे बढ़ेगा, and you would be all right students. आपको मेरे से बात करनी है, इनमें से कोई भी कोर्स वगैरह के बारे में, आप मुझे इस वाले नंबर पे कॉल कर सकते हैं, nine double six seven five nine one nine three zero. पर बच्चों अपने ऊपर कॉन्फिडेंस बनाए रखिए, ठीक है। आप खुद डर के कहीं भी नहीं पहुंचने वाले। कॉन्फिडेंस रखिए, आराम से तैयारी करिए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा सिलेक्शन नहीं होगा। जब आप अपने दिमाग में ये वाली चीज बैठा लेंगे तो सब सही हो जाएगा। बस कर्म किए जा, फल की चिंता मत करो। होपफुली आपको लोगों को समझ में आ गया होगा। कमेंट सेक्शन में बता दीजिए कि डर खत्म, तैयारी की तरफ फोकस, फालतू की टेंशन करना बंद करिए, ओवर थिंकिंग बिल्कुल बंद करिए। ठीक है बच्चों?